रीवा लोकसभा प्रत्याशी जनार्दन मिश्रा का नामांकन पत्र भरवाने और कार्यकर्ताओं के अंदर जोश भरने सहित एक सभा को संबोधित करने प्रदेश के मुखिया डॉक्टर मोहन यादव आगामी दो अप्रैल को रीवा पहुंचेंगे। यहां डॉक्टर मोहन यादव कार्यकर्ताओं की बैठक लेने के साथ ही लोकसभा प्रत्याशी जनार्दन मिश्रा का नामांकन पत्र दाखिल कराएंगे। उनके इस कार्यक्रम को लेकर भाजपा जिला अध्यक्ष डॉक्टर अजय प्रताप सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि प्रदेश के मुखिया डॉक्टर मोहन यादव लगभग सभी लोकसभा क्षेत्र में प्रत्याशियों के नामांकन भरवाने पहुंच रहे हैं। इसी कड़ी में रीवा के लोकसभा प्रत्याशी जनार्दन मिश्रा का भी नामांकन फॉर्म भरवाने रीवा आ रहे हैं। इससे पहले वह स्वागत भवन के समीप एक सभा को संबोधित करेंगे, जिसमें मौजूद पार्टी के कार्यकर्ताओं और आम लोगों को संबोधित करेंगे। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री मोहन यादव के आगमन को लेकर सभी तैयारियां लगभग पूर्ण कर ली गई हैं और उनके आगमन को लेकर कार्यकर्ताओं में काफी उत्साह भी नजर आ रहा है।
सर, रीवा में मुख्यमंत्री जी का आगमन होना है, क्या उद्देश्य रहेंगे इस पर, कहाँ क्या घटना होगी,
भारतीय जनता पार्टी द्वारा लोकसभा चुनाव दो हज़ार के लिए रीवा लोकसभा के घोषित प्रत्याशी श्री जनार्दन मिश्र जी के द्वारा दो अप्रैल को अपना नामांकन दाखिल किया जाएगा। इस अवसर पर नामांकन दाखिल कराने हेतु हमारे मध्य प्रदेश के लोकप्रिय मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी दो तारीख को रीवा पधार रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी वेंकट भवन के सामने एक नामांकन सभा को संबोधित करेंगे। तदुपरांत एक नामांकन रैली जो कि हमारा अग्रसेन चौक से होते हुए ताला हाउस, अपना गायत्री मंदिर, वृंदावन गार्डन होते हुए मार्तन स्कूल प्रांगण में रैली जाएगी। उसके बाद माननीय मुख्यमंत्री जी भाजपा प्रत्याशी जनार्दन मिश्र के नामांकन दाखिले में उपस्थित रहेंगे। तदुपरांत माननीय मुख्यमंत्री जी टीकमगढ़ के लिए प्रस्थान करेंगे।
क्या आवश्यकता पड़ गई क्योंकि मुख्यमंत्री रीवा में है, फिर भी मुख्यमंत्री जी आ रहे हैं, क्या लगता है इस बार चुनाव में संसदीय क्षेत्र रीवा का क्या रहेगा,
आवश्यकता विषय ने माननीय मुख्यमंत्री जी मध्य प्रदेश के सभी उनतीस लोकसभा में प्रत्याशियों के नामांकन में जा रहे हैं। हमारे लिए गौरव का विषय है और भारतीय जनता पार्टी एक ऐसा संगठन जो परिवार भाव के साथ माननीय मुख्यमंत्री जी प्रदेश के मुखिया होने के नाते उनके मध्य प्रदेश में जो भी उनतीस प्रत्याशी पार्टी द्वारा घोषित किए गए हैं सबके नामांकन रैली में जा रहे हैं, नामांकन दाखिल करा रहे हैं। इसे निश्चित तौर पर मुख्यमंत्री जी के आने से कार्यकर्ताओं में एक नई ऊर्जा और उत्साह का संचार होता है और कार्यकर्ता पूरे मनोयोग के साथ आगे लगेगा।
प्रदेश अध्यक्ष भी क्या आएंगे?
अभी माननीय मुख्यमंत्री जी के आगमन की जानकारी है, जैसा आगे अभी एक दो दिन बाद समय है, समय होगा तो उसके बाद उनकी जानकारी हो, जैसी जानकारी आपको प्रदान की जाएगी।
क्या लग रहा है इस बार चुनाव में संसद मतलब जो लोकसभा चुनाव होने वाला है, क्योंकि अभय मिश्रा की वाइफ यहाँ उतरी नीलम मिश्रा उतरी मैदान में,
देखिए, दो हज़ार चौबीस का चुनाव जिस तरह से पूरे प्रदेश के अंदर माननीय मोदी जी के पिछले दस साल के में किए गए ऐतिहासिक और अविस्मरणीय कार्यों को लेकर जनता के अंदर एक अपार उत्साह है, जहां पूरे देश भर में हम चार सौ पार करने जा रहे हैं, वहीं मध्य प्रदेश में रीवा सहित सभी उनतीस सीटों को हम जीतने जा रहे हैं। रही बात प्रत्याशी कोई भी हो, जनता के अंदर इस बार भारतीय जनता पार्टी के अलावा कोई नहीं है। कोई भी प्रत्याशी हो, किसी भी पार्टी का हो, सबकी जमानत जब्त होने वाली है।